हालो गाइज आज मैं आपके लेकर आया हूँ गोस्तिक तो चलिए हम एक फाइल आपके समक्ष ले चुके हैं और यह फाइल मैंने पुरु से ही त्यार कर रखा था चलिए हम तौदा की ज्यादा वीडियो लंबा नहों लंबा नहों तो चलिए हम देखते हैं यहाँ पर हमने में नेमरे रखा है मर्क्स दे रखा है यहाँ पर नाम दिया है विवेक कुमार यहाँ थे जिस इनका अभी एक्जाम नहीं हुआ है ठीक है और अभी हमने पाया कि यह चार सब्यक्स का जो एक्जाम दिये हैं इसमें इनका जो मार्ट टोटल आया है वो टोटल मार्ट दो सो बाइस है यानि 222 मार्ट है ठीक है अब देखना यह है कि इसका मुख्यूदे से है लक्ष निधायत करना तो अगर हम चाहते हैं कि इसका टोटल जो मार्ट है 300 हो जाए हना ताकि 60% यह ए पर्यों करते हैं तो चलिए हम लोग देखते हैं कि गोल सक्क के सपोर्ट से हम लोग SST में ये गोल सक्किये हमें बताएगा कि SST में विवेक कितना मार्क्स लाएं कि इनका टोटल जो मार्क्स है 60% हो जाए यानि 300 मार्क्स हो जाए ठीक है तो इसी को निर्धायत करने के ठीक है और यहां कि हम लोग गोल सक्क पर क्लिक करते हैं इस तरह के डायलोग वोक्स हमारे सामने ओपेन हो जाता है और यहां पर क्या होता है फर्स्ट में दिया रहा था सेट सेल यानि सेल को सेट करने के लिए किस सेल को जिस सेल में जिसका मार्क्स आपको बढ़ाना है तो हमको मार्क्स किसका बढ़ाना है या टोटल में किसका 222 का तो 222 को यहां स्लेट करते हैं यहां पर किस व्रो में है तो 9 यहां पर करना है इसको तो हमको कितना करना है टोटल भैलू को 222 है इसको हम लोग 300 करना है तो यहां पर हम पर क्या करते हैं 300 लिख लेते हैं by changing cell किसका marks बढ़ाना है किस subject का तो हम लोगो स्सेटी का marks जो है बताना है कि कितना marks आए कि इसका जो total marks है 300 हो जाए तो स्सेटी के इस blank space को हम लोग यूज़ करते हैं क्लिक करेंगे देखिए आब कि किस kolum में है तो डी कॉलूम में है और सेब रो में है ठीक है यहां पर आया जैसे करेंगे मार्स 10 कर देगा यानि दिखाने लगा देखिए यहां पर आप देखिए 78 marks यांनि 78 marks एसस्ती में विवेक का आएगा तो टोटल मार्स हमारा 300 होता है ठीक है तब 300 ये मार्क्स टोटल एक्षिब कर लेंगे चलि एक दूसरा हम लोग उदारा लेते हैं एक और हमने पहले सी डाटा तैयार कर रखा है चलि एक रंजीत नाम के विखती है ठीक है उनका मार्क्स जो है मैच फिजिक्स इंगलिस केमस्ट्री में 45 75 56 73 आया और इनका एक एग्जाम सेस है हिंदी का और इनका total marks हम लोग add करते तो total marks इनका 249 आया है तो अब करते हैं पार्टिप पर जाते हैं गोशिक पर जाएंगे ठीक है हमको किसका माक्स बढ़ा रहा है यह 249 का तो इसको हम लोग select करते हैं तो यहां पर इसका address दिखाया D21 तो देखिए इस D column में है और 21 row में है इसलिए इसका जो है space जो है D21 दिखा रहा है ठीक है 2 value कितना चाहिए suppose किजिए हम लोग 320 यहां पर हम लोग डालते हैं ठीक है 2 value में और फिर by changing cell में किसका माक्स बढ़ाना हमको ग्याद करना है तो हिंदी का माक्स ग्याद करना है यहां पर हम हिंदी को select करते हैं ठीक है अब okay जैसे ही करेंगे यह so करेगा क्या so किया अगर हिंदी में 71 माक्स आता है रंजीत को तो टोटल इनका माक्स जो है 320 हो जाएगा तो इस तरह से आपने दो उधारन देखा फिर कुछ और उधारन हम लेते हैं यहांप यहां पे हम लोग आ जाते हैं city tree city में कि और हम लोग देखते हैं city में आप देखिए कि यहां कि पहले दे रखा है में मैथ हिंदी साइंस एक टींगिले स्टल और 이해 अशीज़टчи अगर हम हम चाहते हैं हना इसमें पर्षेंटे जो है जैसे सब्साइन परसेंटेटेंग जो है एक और प्रषेंटेंट्स आया हुए है है चार शब्षेंटेंग में रहे हैं तोल मार्ड की Save पर्रसेंटेक जो इनका आया है 51 पर्रशिंटेक अब हमको यह देखना है यह ज्याद करना है यह फाइंड आउट करना है कि इनका कितना नंबर आएगा ताकि इनका जो है टोटल पर्रसेंटेक जो है 51 से बढ़ कर 60 हो जाएगा तो इसके लिए हम लोग गोल्से का परयोग करते हैं चलिए अब देखते हैं गोल्से का परयोग करके हम लोग क्या करेंगे में जांगे हैं अद्र चाहिए धना यह लगे कि पर चाहिए करेगे एख सब्जट ना तय करना है तो मो Englis का माक्स करना है तो इस space का use करेंगे जैसे click करेंगे हाँ पर यह address आ जागा ओके करेंगे यह so करेंगा यानि अगर राज को English में 45 बाक्स मिल आएगा तो इनका परसेंटेज टोटाल 60% हो जाएगा इस तरह से हम next देखते हैं फिर एक रंजीत नाम का हमने मार्क्सिट बनाया है फिर यहाँ पर देखें इनका Hindi, Science, SST और English का exam हो चुका है हना और इस में चारों का जो marks इनका add करने पर 286 हो रहा है और टोटाल परसेंटेज जो है इनका 57.2 है अब इनका math का एक exam 6 बचा हुआ है इस math के exam में अगर हम चाहते हैं कि 57 के जगह पर इनका 65% marks आ जाए तो 65% marks लाने के लिए Mr. Ranjit को math में कितना marks लाना होगा ताकि यह 65% हो जाए तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे फिर what if analysis पर जाएंगे गोसिक पर जाएंगे इसका address देंगे इसका address क्या है हम लोगो 57% ठीक है और fade to value में क्या करेंगे कितना हम लोगों चाहिए तो 65 यहाँ पर हम इंटर करेंगे by changing cell किसका marks बढ़ाना है तो यहाँ रंजित का math का marks बढ़ाना है तो यहाँ पर हम वो click किये देखिए यह address यहाँ पर show करने लगा ओके करेंगे यह 100 करेंगा यानि मात्र 39 marks यह math में अगर एक्षिव करते हैं तिनका total percentage जो है 65% हो जाएगा तो इस तरह से हम गो से का परियोग करके निकाल सकते हैं अब चलिए हमनों कुछ product पर करके देखते हैं इस पर product पर हम कैसे इसको जो है हम apply करेंगे तो जैसे suppose किजिए कोई वेक्ती salt जो है हाना खर्दा हाना इसका product यह है product name है product code है यानि हर product का कुछ न कुछ code होता है यह quantity है यानि quantity आपका मात्रा कितना मात्रा में आप ले रहे हैं और kg liter piece में है यानि हम kg में भी product purchase करते हैं उससे related कुछ हम नाम दे रखें इसलिए kg liter piece का हमने यहां जेकर किया है और price हो गया और इसका total हो गया ठीक है अगर suppose किजिए salt हाना 5 kg खरदा आ ठीक है और 5 kg खरदा गया उसका price जो है 3030 यानि 30 rupees में हाना इसका per kg के हिसाब से खरदा गया तो हम लोग क्या करते हैं हम लोग multiply कर देते हैं यानि 30 में 5 से multiply करते हैं तो कितना होगा 150 जैसे कि यहां पर हमने कर रखा है पूरु से ही अब हम चाहते हैं कि 150 जो इसका total जो है हाना total जो है इसका price होगा 5 kg का अब हम चाहते हैं कि इस पर हमको profit अगर businessman है कोई विख्ती उसपर अगर profit लेना चाहता है वो चाहता है कि 150 में मेरा जो है खड़जारी है यानि मेरा purchasing है अब हम इसकोween कि मतलब 50 है इस पर अगर हम profit लेना चाहते हैं तो किस rate में, किस rate में हम बेचे इसको, कि हमको इस 5 प्रोडक्ट पे 50 रुपे का income हूँ, ठीक है, तो इसके लिए ही हम लोग गोल्सिक का प्रयोग करते हैं, करेंगे क्या, what if you analyze this पर जाएंगे, गोल्सिक पर आएंगे, ठीक है, इसका address देंगे, इसका address क्या है, इसका address हम लोग देंगे, इसका address क्या है, 150 कहाँ पे है, एफ 13 में है, यहाँ पर क्लिक करेंगे, जैसे ही, एफ 13 यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, to value में हम लोग क्या देंगे, कितना चाहिए हमको, तो हमको कितना चाहिए है, 200 इसका, 200 चाहिए है, तो यहाँ 200 दिए, by changing cell किसम में change करना है, तो हम दो change कर सकते हैं, हम लोग price में भी changing कर सकते हैं, और quantity में भी कर सकते हैं, तो हम लोग price में करते हैं, ठीक है, price में किये, okay करेंगे, जैसे ही okay किये, देखिए, यह दिखाने लगा, क्या दिखा रहा है, यानि अगर इसको 40 रुपे पर kg के हिसाब से salt को बे 32 है, quantity 4 kg है, हना price 60 रुपीज है, और इसका total bound 240 है, ठीक है, आगर mango, mango पर हमको 300 रुपे अगर सपोच कीजी यहाँ पर, हना, चाहिए यानि 60 रुपीज इस पर हमको income चाहिए, 4 kg mango पर, हना, तो per kg पर यह कितना हिसाब इसका rate बढ़ेगा, या हम चाहते है कि नहीं, price वही रह है, ठीक है, 60 रुपीज सिंख के जी रहे है, तो हमको इसके quantity में कितना बढ़ोतरी करना होगा, ताकि हम एक्चिव 300 हम कर सकें, इसके लिए हम लोग गोल से का परियोग करेंगे फिर से, आएंगे what if analysis पर, गोल से पर आएंगे, ठीक है, और हम लोग किसका address देंगे, इसका ह हम लोग 240 का, इसका ना हम लोग को change करना है, 240 select करेंगे, ठीक है, by change itself, इसका हम को कितना चाहिए, 300 चाहिए, 300 यहाँ पर address देंगे, अब किसका हम लोग को quantity का बढ़ाना है, ठीक है, तो हम लोग quantity कहा है, यहाँ पर है, ठीक है, अब quantity पर click करेंगे, देखे, quantity पर जैसे ही click कि हाँ पर quantity का चला है एस पर ओके करेंगे अब देखिए क्या कर रहा है यानि हम 5 kg अगर 5 kg हम लोग मेंगो लेते हैं तो हमारा जो है 300 हो जाएगा ठीक है तो इस तरह से या तो हम quantity बढ़ा सकते हैं या price बढ़ा सकते हैं तो इस आधार पर हम लोग क्या करेंगे ऐसे हम लोग ज से है हमारी रिजल्ट को find out करना यानि हम जो रिजल्ट पाना चाहते हैं उस रिजल्ट को हम इसके support से पा सकते हैं फिर एक और देखते हैं उदारं जैसे सपोज कीजिए आप पेन है इसका product code 45 है quantity जो है 6 piece हम ने खरदा है और उसका price जो है 20 रूपिस है तम लोग क्या करते ह है 20 में 6 से multiply करते हैं वही काम यहां पर किया गया है यहां उपर आपको दिख भी रहा होगा c15 multiply e15 ठीक है 120 ठीक है एक हम आपको यहां करके दिखाते हैं suppose कीजिए यहां हम लोग rice purchase किए ठीक है इसका code हम लोग कुछ भी दे देते हैं ठीक है quantity suppose कीजिए हम लोग 5 kg पर्चेज कीए यहां फाइब लिखेंगे और हींपर हम लोग क्या करेंगे के लिखे देंगे ठीक है और यहां हम लोग किसमे है आपका राइस का जो है क्वांटिटी तो सी 17 में तेहां पर हमों एड़र देंगे सी 17 ठीक है multiply का sign देंगे ठीक है और price किसमे है यह 17 में है तो इस 17 लिखेंगे ठीक है जो माउड करते हैं ठीक है तो देखिए आप राइस जो है जो है है इसका प्रोडाट का कोड है 11 और इसका क्वांटिटी जो है 5 kg हम लोग लिए और इसका प्राइस जो है 100 रुपिल के जिस से हम लोग लिए तो कितना हो जाएगा 5 kg का 500 ठीक है अब हम चाहते है कि इसके क्वा कर then as 4 प्रेस् करेंगे तो यहां पर wa str a अग्या हम चाहते हैं कि इसका डियांदित फिर यहां एड्रेस्ट पर क्लिक करते हैं और क्या चाहिए हम लोग को अगर बढ़ाना है तो कौन्टीटित पर हम लोग राइस लेते हैं इसका जो है टोटल एमाउंट 750 हो जाएगा ठीक है अब अगर हमको चाहिए होता कि यहाँ पर 1000 करना है सब पूछ कीजिए को और उधारने लेते हैं और हम क्या करते हैं फिर से यहाँ पर देते हैं अगर हमको 750 रुपीज के जवापर हमको अगर 1000 चाहिए ठीक है 1000 चाहिए ठीक है बाइचेंजिंग से तो प्राइस में कितना का बढ़ोतरी किया जाया है हाना लेकिन जो है हमारा क्वांटीटी सेम रहे है ठीक है क्वांटीटी सेम रहेगा हाना और प्राइस में कितना बढ़ाया जाया हाना ताकि यह 1000 हो जाया इसके लिए ही गोल से का परियो करते हैं चलिए 100 पर हम लोग करते हैं आगर 133 केजी पर अगर और कर दिया जाया यानी पहले 100 था 133 यानी पड़ते केजी पर 33 रुपीज बढ़ा दिया जाया तो शाहे 7 केजी यानी सेबिन पॉइंट 5 केजी क्वांटीटी जो राइस का है इसका जो है रेट जो हो जायगा हना total amount 1000 हो जाए गा तो इस तरह से ग सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिलता रहे और इसमें अगर कुछ और चीज की जनकारी आपको चाहिए और डीटेल्स में चाहिए तो हमने तो परयास किया है काफी डीटेल्स में बताने का इसके अलावे भी और भी कुछ उधारन के साथ कुछ चाहिए आपको और पार गुछ उधारन चाहिए हो तो आप कमेंट में हम को बताय हम फिल शे नेक्स्ट विडियो आप लिए बनाने का प्रयत्मन करेंगे चलिए आज के लिए बस इतना ही इस वीडियो में मिलते हैं नेक्स वीडियो में धन्यवाद